Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में प्रकाश यानी LIGHT के बारे में जानेंगे। प्रकाश एक ऊर्जा का रूप है जो खुद अदृश्य होता है पर अन्य वस्तुओं को दृश्यमान बनाता है। सो, इस वीडियो में इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। सो let us start. prkash ka pravrtn, Reflection of light. जब LIGHT प्लेन सरफेस से टकराकर वापस लौट जाती है तो उसे प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है जब हम मिरर में खुद को देखते हैं यानी खुद का प्रतिबिंब देखते हैं तो ये प्रकाश के परावर्तन के कारण ही होता है। नेक्स्ट है प्रकाश का अपवर्तन, Refraction of light. जब LIGHT एक मीडियम से दूसरे मीडियम में पहुंचती है तो दूसरे मीडियम में LIGHT अपनी मेन डायरेक्शन से हट जाती है, जिसे प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है जैसे पानी में पड़ा सिक्का तली से ऊपर दिखाई देता है, ये प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही होता है। नेक्स्ट है प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन, Total Internal Reflection. जब प्रकाश की किरण किसी मीडियम के तल पर ऐसा कोण बनाती है जिससे प्रकाश परावर्तन होकर उसी मीडियम में रह जाता है, इसे प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। इसके एग्जाम्पल हैं हीरे का चमकना, जो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण ही होता है, और रेगिस्तान में मरीचिका दिखाई देना। नेक्स्ट है प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, Dispersion of light. जब प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरती है तो प्रकाश कई रंगों में बट जाती है, जिसे प्रकाश का वर्ण विक्षेपण कहते हैं। बैंगनी रंग का विक्षेपण सबसे अधिक होता है और लाल रंग का विक्षेपण सबसे कम होता है। लेकिन लाल रंग की वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है और बैंगनी रंग की वेवलेंथ सबसे कम होती है। प्रकाश के वर्ण विक्षेपण का एग्जाम्पल सबसे अच्छा indrdhnush है। नेक्स्ट है प्रकाश का प्रकीर्णन। प्रकीर्णन का अर्थ फैलना होता है। सबसे अधिक प्रकीर्णन सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाले रंग का होता है, यानी बैंगनी रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होगा और लाल रंग का सबसे कम। जब LIGHT किसी माध्यम से होकर गुजरती है जहां पर धूल या अन्य कोई पदार्थ मौजूद होता है तो प्रकाश सभी दिशा में उससे टकरा कर फैल जाती है।
जिसे प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। इसी के कारण आकाश हमें नीला दिखाई देता है, क्योंकि दिन में सूरज पृथ्वी के पास होता है और सूरज की रोशनी में अलग-अलग रंग होते हैं। बैंगनी रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होगा, यानी बैंगनी रंग का फैलाव सबसे ज़्यादा होगा और सभी रंगों के मिक्सचर के कारण हमें आकाश नीला दिखाई देता है। लेकिन सुबह और शाम के समय हमें आकाश रेड दिखाई देता है, क्योंकि इस समय सूरज पृथ्वी से सबसे ज़्यादा दूर होता है और रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है, जिससे रेड कलर पृथ्वी तक ज़्यादा पहुंचती है, जिससे सुबह और शाम के समय हमें आकाश लाल दिखाई देता है। तो ये थी LIGHT से जुड़ी कुछ important information. Thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.